नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी को कोकोनट टेंडर नारियल में से पानी निकालने के बाद नारियल में से कोकोनट टेंडर में से इस तरह की मलाई खोबरा किस तरह निकालते हैं यह बताने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं नारियल में से पानी निकालने के बाद इस तरह की मलाई निकालने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है यह देखते हैं। नारियल में से पानी निकालने के बाद इस तरह की मलाई खोबरा निकालने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार इस तरह का कोकोनट टेंडर नारियल ले लीजिए। लिए हुए कोकोनट टेंडर नारियल को किस तरह स्टोर करते हैं मैं पहले रेसिपी के वीडियो में बता चुकी हूँ। तो आइए देखते हैं नारियल में से कोकोनट टेंडर में से पानी निकालने के बाद नारियल में का कोकोनट टेंडर में से इस तरह की मलाई खोबरा किस तरह निकालते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले इस तरह का एक नारियल ले लीजिए। अब लिए हुए इस नारियल का एक चक्कू के सहायता से बीचों बीच इस तरह गोल वाला हिस्सा कट करके निकाल दीजिए, जिससे इस नारियल में का पानी निकालने को आसानी हो जाएगी। नारियल का इस तरह बीचों बीच वाला गोल हिस्सा कट करने के बाद एक भगोना लेकर भगोने में इस नारियल को ऐसे उल्टा कर कर इस नारियल में का पानी निकाल दीजिए। अब इस तरह नारियल में से पानी निकालने के बाद निकाले हुए इस पानी को साइड में रख दीजिए। तो आइए अब नारियल में से पानी निकालने के बाद नारियल में जो इस तरह की मलाई खोबरा रह जाता है इसे किस तरह निकालते हैं यह देखते हैं। अब बीचों बीच कट किए हुए इस नारियल पानी वाले नारियल को एक चक्कू के सहायता से बीच में का गोल वाला हिस्सा थोड़ा बड़ा कट कर लीजिए, जिससे नारियल के किए हुए इस बड़े होल में से आसानी से एक चम्मच जा सके, जिससे चम्मच के सहायता से नारियल के अंदर की मलाई खोबरा आसानी से निकाल सके। तो आइए देखते हैं चम्मच के सहायता से नारियल के अंदर की मलाई खोबरा किस तरह निकालते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले पानी निकाला हुआ कोकोनट टेंडर नारियल ले लीजिए। अब लिए हुए इस नारियल कोकोनट टेंडर में से चम्मच के सहायता से इस तरह मलाई खोबरा निकाल कर एक वाटी में डाल दीजिए। अगर आपने मेरे कुकिंग विद सविता इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो देखिए इस तरह पानी निकाले हुए कोकोनट टेंडर नारियल में से मलाई खोबरा इस तरह निकाल दिया है। इस तरह निकाले हुए मलाई खोबरे को फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। पानी निकाले हुए कोकोनट टेंडर नारियल में से मलाई खोबरा निकालने के इस रेसिपी के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा।
पानी निकाले हुए कोकोनट टेंडर नारियल में से मलाई खोबरा निकालने के इस तरीके के वीडियो को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। पानी निकाले हुए कोकोनट टेंडर नारियल में से मलाई निकालने के इस तरीके के बारे में अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और मेरे दूसरे रेसिपी के वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। कोकोनट टेंडर नारियल पानी में से पानी निकालने के बाद बची हुई मलाई खोबरा निकालने के इस तरीके के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.